Hi everyone, आज इस वीडियो में बताऊंगी आपको कि किस तरह से आप अपना साइकोलॉजिकल रिकवरी प्लान तैयार कर कर अपनी ब्रेन केमिस्ट्री को फिर से परफेक्ट कर सकते हैं। लोग मेरे पास ये सवाल लेकर आते हैं कि मैम केमिकल इम्बैलेंस हो गया है तो कभी ठीक नहीं हो सकता, आप कैसे ठीक करोगे? और हमने तो सुना है, हमने तो गूगल पे पढ़ा है कि अगर एक बार केमिकल इम्बैलेंस हो गया है तो फिर कुछ परेशानी ठीक नहीं हो सकती है, ज़िंदगी भर मेडिसिन खानी होती है, हम ठीक नहीं हो सकते हैं। बड़े सारे सवाल लेके बड़े सारे कन्फ्यूजन के साथ आते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे और आपके रिकवरी प्लान के एक एरिया के लिए मैंने breathing exercises, मेडिटेशन और अफर्मेशंस आप सभी लोगों के लिए एकदम फ्री में कर रखी हैं अपनी ऐप पर। आप उसे अभी डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप मेरी बुक पढ़ना चाहते हैं तो आप उसे भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, ये है आपका recovery plan, psychological recovery plan. अगर आपको डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है, ocd है या कोई भी किसी और तरीके का भी कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है तो उसकी रिकवरी 100% हो सकती है। ब्रेन केमिस्ट्री यानी कि केमिकल इम्बैलेंस हो गया है तो वो दोबारा भी बैलेंस हो सकता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि कुछ बिलीफ फैला दिए जाते हैं और फिर वो मास बिलीफ बन जाते हैं। जैसे एक व्यक्ति ने ट्राई किया लेकिन उससे नहीं हुआ तो फिर उसने दूसरे का पास ऑन किया, फिर उसने भी इतने एफर्ट्स डाले नहीं तो उससे भी नहीं हुआ तो फिर उसने और को पास ऑन किया। इस तरीके से वो पास होता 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 वो फिर जनता का बिलीफ बन गया। लेकिन किसी ने भी इतना दिमाग नहीं लड़ाया कि अगर हम पूरी तरीके से एफर्ट्स डाल दे तो ये क्यों नहीं ठीक होता। और क्या होता है कि जब वो बिलीफ फैलने लगता है ना तो दूसरे लोग तो ट्राई ही नहीं करते, वो तो ट्राई करने से पहले गिव अप कर देते हैं। जो इनिशियल स्टार्टिंग वाले कुछ लोग होते हैं वो कम से कम थोड़ा ट्राई तो करते हैं, लेकिन उनकी अपनी लिमिटेशन होती है कि कौन कंसिस्टेंसी से करे, रोजाना रोजाना कौन करे, रोजाना रोजाना का ही काम हो गया ये तो वो छोड़ देते हैं। और जब ये बिलीफ थोड़ा बड़ा होने लगता है, ग्रो करने लगता है, तो बहुत सारे लोग तो इसे सुनकर ही, अरे जब इनसे नहीं हुआ तो हमसे भी नहीं होगा, ट्राई ही नहीं करते हैं। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं इसका मतलब है कि आप समझदार हैं और आप इस वीडियो को अच्छी तरह से समझ कर उस बिलीफ को, जो रॉन्ग बिलीफ बना हुआ है, उसे तोड़ेंगे और अपनी लाइफ को बेहतर बनाएंगे। तो समझते हैं साइकोलॉजिकल रिकवरी प्लान कैसे बनाते हैं। एक है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज भाई मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है। कोई भी डिजीज दो लेवल पर होती है, फिजिकल लेवल पर और साइकोलॉजिकल लेवल पर। अब फिजिकल लेवल की जो रीच होती है वो मेडिसिन्स की होती है, क्योंकि आपको जो भी सिम्टम्स आ रहे होते हैं फिजिकल लेवल पर, मान लीजिए किसी को बहुत ज़्यादा घबराहट रहती है, कोई बहुत ज़्यादा उदास रहता है, किसी के दिमाग में बहुत ज़्यादा हर समय ऐसा लगता है भारीपन सा लग रहा है उसके सर में, उसको ऐसा लग रहा है कि उसको नींद नहीं आ रही है, उसको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, उसके सीने में दर्द महसूस कर रहा है, पेट खराब हो रहा है, इन सारी चीज़ों के लिए क्या होता है, मेडिसिन की फिजिकल लेवल तक रीच होती है। अब यही चीज़ जो मेडिसिन्स आपको हेल्प करती हैं रिलैक्स करने के लिए इन सारे सिम्टम्स को, इन सब को तो आप एक्सरसाइज से भी कर सकते हैं। एक्सरसाइज क्या है? फिजिकल एक्सरसाइज की बात कर रही हूँ मैं पहले आपकी।
Physical exercise. अब ये जो फिजिकल एक्सरसाइज है, आप कुछ भी कर सकते हैं, आप रनिंग कर सकते हैं, ब्रेस्ट वॉक कर सकते हैं, आप डांस कर सकते हैं, आप अपना ट्रेडमिल चला सकते हैं, या आप किसी भी तरीके से जंपिंग कर सकते हैं, स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, स्क्वाट्स लगा सकते हैं, किसी भी तरीके से रस्सा कूद सकते हैं, आप किसी भी तरीके की आप फिजिकल एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। जब आप फिजिकल एक्सरसाइजेस करेंगे तो उससे एंडोर्फिन्स आपके अंदर रिलीज होंगे। एंडोर्फिन्स क्या है? नेचुरल पेन किलर हैं, वो आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ देते हैं। पेन किलर का क्या काम होता है? रिलीफ देना। तो जब आपके अंदर एक्सरसाइज करने से एंडोर्फिन्स का लेवल बढ़ जाएगा तो आपको रिलैक्सेशन मिलेगा। अब लेकिन एक्सरसाइज करने के लिए तो आपको डेली मेहनत करनी पड़ेगी, आपको जिम जाना पड़ेगा, आपको भागना, दौड़ना, उछलना, कूदना पड़ेगा, ठीक है। अब ये मेहनत का काम रोज रोज कौन करे? जो कर लेगा वो अपने आप को बचा लेगा, क्योंकि अंदर अगर नेचुरल एंडोर्फिन्स लेवल होंगे तो वो पेन रिलीफ देते हैं हमें, यानी कि हमें रिलैक्स रखते हैं। तो फिजिकल एक्सरसाइजेस भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है फिजिकल सिम्टम्स को ख़त्म करने के लिए। दूसरा जो है आपके माइंड के लिए, तो ना अब मेंटल इसके लिए, तो यहाँ पर क्या है हमारा breathing exercises. अब यहाँ पे फिजिकल के लिए आप जिम भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप डांस वगैरह एटसेट्रा जो मैंने आपको बताया था वो कर सकते हैं, है ना। मेंटल के लिए breathing exercises, जिसके लिए मेरी ऐप पर आप लोगों के लिए breathing exercises, मेडिटेशन और आपके लिए एफर्मेशन सब कुछ फ्री है। तो ये सब क्या है, आपके माइंड के लिए है। जब आप breathing exercises करते हैं तो उससे आपके अंदर ऑक्सीजन का लेवल बढ़ता है। जितना आपके अंदर ऑक्सीजन होता है उसका अकेला 20% तो हमारा ब्रेन ही यूज़ कर लेता है, बाकी 80% में हमारी बॉडी काम चलाती है। जितना आपके अंदर ऑक्सीजन का लेवल अच्छा होगा उतना ही आपके अंदर एसिड का लेवल डाउन होगा। तो आपको जो एसिड रिफ्लेक्स की वजह से तरह तरह के सिम्टम्स आ रहे थे वो अपने आप ही डिक्रीज हो जाएंगे। दूसरा, breathing exercises करने से आपके अंदर anti anxiety molecule GABA release होता है। अब गाबा एक ऐसा न्यूरोट्रांसमीटर है जो आपकी ओवर थिंकिंग पर ब्रेक लगाता है, आपको रिलैक्स रखता है। एंड जब आप breathing exercises करते हैं तो आपका जो ब्रीदिंग पैटर्न ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से आपका जो माइंड है वो रिलैक्स नहीं रहता, वो रिलैक्स होना शुरू हो जाता है। क्योंकि ब्रीदिंग एक्सरसाइज जब आप करेंगे तो उससे ब्रीदिंग पैटर्न ही तो करेक्ट होगा आपका। हमारी सांस और सोच का सीधा कनेक्शन है। जब भी हम नेगेटिव सोच रहे होते हैं, परेशान होते हैं, तो हमारी सांसें बड़ी छोटी छोटी सी आती हैं, सीने से आती हैं। और जब हम बहुत ही अच्छा सोच रहे होते हैं, बिल्कुल पॉजिटिव फील कर रहे होते हैं, तो हमारी वही सांसें लंबी और गहरी आती हैं और हमारे पेट से आती हैं। तो जब आप सांसों के व्यायाम करेंगे तो क्या होगा, आप कॉन्शियस हो जाएंगे अपनी सांसों के लिए, आपकी सांसें लंबी गहरी होंगी। और जब ब्रीदिंग पैटर्न आपका करेक्ट हो जाएगा तो आपके ब्रेन की केमिस्ट्री पर फर्क पड़ेगा और सारा जो न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं उनका लेवल अपने आप ही अच्छा हो जाएगा। तो फिर एक बात बताइए कि साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम ठीक कैसे नहीं होंगी? होंगी ना, लेकिन breathing exercises भी ना आपको डेली करनी पड़ेगी, आपको ना फिजिकल एक्सरसाइजेस भी डेली करनी पड़ेगी। ये काम डेली करना पड़ता है। अब डेली तो गोली भी खाते हैं, लेकिन क्या है ना, वो तो मुंह में रखी और गई, लेकिन इसके लिए आपको हाथ पैर हिलाने पड़ेंगे, बैठना पड़ेगा कुछ टाइम पर, तो है तो थोड़ा सा मुश्किल, बट परमानेंट इलाज तो यही है। तो अब आप समझदार हैं, कर लीजिए।
दूसरा जो है diet. Diet बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा आप खाते हैं भाई वैसा ही आपका शरीर बन जाता है। जिसका जैसा शरीर है वो उसके खाने पीने की आदतों की वजह से है। कौन कैसा खाना खाता है, चबाकर खाता है, जल्दी जल्दी में खाता है, अपने प्रिय टीवी मोबाइल के साथ खाता है, या फिर अकेले शांति में खाता है, जंक फूड ज़्यादा खाता है, स्टेल फूड ज़्यादा खाता है, या फिर वो हेल्दी फूड खाता है, ऑयली फूड खाता है, कैसा खाता है। तो आप क्या खाते हैं, किस तरीके से खाते हैं, ये सब कुछ बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो आपको diet को करेक्ट ज़रूर करना है, क्योंकि आपकी diet करेक्ट करे बिना आपका डाइजेस्टिव सिस्टम हेल्दी नहीं रहेगा, आपका गट एरिया हेल्दी नहीं रहेगा, तो आपके ब्रेन तक भी वो राइट सिग्नल नहीं पहुंचेंगे। आप जानते हैं कि हमारा ब्रेन और हमारा गट ब्रेन आपस में कम्युनिकेट करते रहते हैं। हमारी diet का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ज़रा याद कीजिए, आप किसी रिट्रीट सेंटर में जाते हैं, वहाँ पर आप 10 दिनों का हैप्पीनेस प्रोग्राम लिया, आपने 15 डेज़ का प्रोग्राम लिया, 7 डेज़ प्रोग्राम लिया, तो वहाँ पर क्या वो लोग आपको एक्सरसाइज नहीं कराते हैं? कराते हैं ना। आपका diet नहीं चेंज करते हैं? करते हैं। वो आपका एनवायरनमेंट चेंज करते हैं। वहाँ पर वो आपका जो है ना वो थॉट प्रोसेस पर काम करने के लिए कुछ अच्छे मंत्रों का जाप कराना हो, या फिर उनके जो लेक्चर्स होते हैं वो सब कराते हैं। आपके डिफरेंट एक्शंस के लिए आपको मोटिवेट किया जाता है, अलग अलग एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व किया जाता है, सब कुछ किया जाता है ना। लेकिन हम वहाँ जाएंगे, हम एक हफ्ते का अच्छा सा एक्सपेंसिव पैकेज लेंगे, एक हफ्ते तक वो सब फॉलो करेंगे और हमें पता भी है उसके बहुत बेनिफिट है, इससे सब ठीक हो जाएगा। लेकिन जब यही अपने घर में ही बैठकर आराम से अपने बजट में करने के लिए मिलेगा हमें, तो शायद हम नहीं करेंगे। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप इतने तो समझदार हैं ना कि आपको परमानेंट रिकवरी चाहिए, तो आप इस वीडियो को देखकर समझ लीजिए कि diet को भी करेक्ट करना पड़ेगा। आपको अपनी ये जो ज़बान का जो स्वाद है ना, इसको थोड़ा सा छोड़ना पड़ेगा और आपको अपने पेट का ख्याल रखना पड़ेगा। भाई पेट का ख्याल रखिए आप अपने। तो आप क्या खाते हैं, आपके किस तरीके के आप सब्जी खाते हैं, आप फल खाते हैं नहीं खाते हैं, आप जो नट्स हैं वो खाते हैं नहीं खाते हैं, इतने सारे सीड्स आते हैं जिन सब से हमारे अंदर जो केमिकल्स का लेवल है वो बना रहता है। अब एक बात बताइए, कौन सा कोई व्यक्ति हर चीज़ की गोली लेता है कि कैल्शियम लेवल अच्छा मेंटेन रहे, हमारे अंदर जिंक मैग्नीशियम का लेवल अच्छा रहे, हमारे अंदर विटामिन्स का लेवल अच्छा रहे? हर चीज़ की गोली थोड़ा ना लेते हैं ना। हम जितना भी हमारे अंदर कोई भी चीज़ बनती है हमारे लिए, जो हमारे बॉडी को हेल्दी रखने के लिए ज़रूरी है, जो हमारे माइंड को हेल्दी रखने के लिए ज़रूरी है, कौन हर इंसान कि अच्छा हैप्पी हार्मोन है सेरोटोनिन, लो इसकी सेरोटोनिन की गोली खाते हैं तभी खुश रहते हैं। नहीं, आप जो खाते पीते हैं उससे भी आपके जो अंदर केमिकल्स बनते हैं उन सब का बहुत इंपॉर्टेंट कनेक्शन होता है। तो खाने पीने का भी ध्यान रखकर, मतलब diet का भी बदल कर आप जो है ना अपने शरीर को बदलते हैं। और जब शरीर और ब्रेन की केमिस्ट्री आपस में अच्छे से मैच करने लग जाती है, क्योंकि जो लोग सात्विक भोजन खाते हैं, जो सादा खाना खाते हैं, जो अच्छा खाना खाते हैं, कम मिर्च मसालों का खाना खाते हैं, बहुत कम तला भुना खाते हैं और ताज़ा खाना खाते हैं तो वो लोग स्वभाव से शांत होते हैं। यानी खाने का प्रभाव हमारे मन पर पड़ता है। तो साइकोलॉजिकल रिकवरी प्लान में आपका diet भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी मेरे पास कोई भी क्लाइंट आते हैं तो हम उनका diet भी चेंज करते हैं, उनकी diet पर भी नज़र रखते हैं। तो diet का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अब लेकिन इसमें भी वही प्रॉब्लम है ना कि आपको ना डेली अपनी ज़बान के स्वाद को छोड़कर अच्छा हेल्दी खाना खाना पड़ेगा, टाइम पर खाना पड़ेगा, थोड़ा सा जो है ना टाइम ज़्यादा लगेगा क्योंकि चबा चबा कर अच्छी तरीके से खाना पड़ेगा। तो ये भी थोड़ा सा मेहनत का काम है, लेकिन ये परमानेंट काम है। तो ये भी आप चाहें तो आप कर सकते हैं और अपने आप को परमानेंट हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा एनवायरनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अब आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, आप diet का ख्याल रख रहे हैं अपने, लेकिन आपका जो एनवायरनमेंट है ना उसमें हर समय ही नेगेटिविटी है। आपका जो एनवायरनमेंट है उसमें इतना सब कुछ ऐसा है जो आपको ना हर समय पजल रखता है, तो भी बड़ी प्रॉब्लम होगी। जैसे हर समय आपके एनवायरनमेंट में टीवी में शोर शराबे, उल्टे सीधे प्रोग्राम्स चलते रहते हैं, आपके आसपास जो लोग हैं वो बड़े नेगेटिव हैं, गंदगी का एनवायरनमेंट रहता है आपके अंदर। मतलब आपके आसपास चाहे वो लोगों का एनवायरनमेंट हो या फिर जिस प्लेस पे आप रहते हैं वो एनवायरनमेंट आपका अच्छा नहीं हो, तो एनवायरनमेंट से ना बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, क्योंकि एनवायरनमेंट हमें हर समय प्रोग्राम करता रहता है। बहुत सारे लोग अपने आप को हीलिंग करने के प्रोसेस में होते हैं, लेकिन जैसे ही वो अपने आप को पॉजिटिव करते हैं, अपना diet का ध्यान रखते हैं, सोच वोच बदलते हैं, लेकिन उसके साथ ही क्या होता है कि वहीं पर ही उतनी नेगेटिविटी उनके एनवायरनमेंट से उनको मिल जाती है। तो हमें क्या करना है, ऐसे अगर धूल चल रही है हम और अपना चेहरा बार बार साफ करते रहेंगे, धोते रहेंगे, तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि जैसे आप धोकर हटोगे फिर धूल चढ़ जाएगी, जैसे ही धोकर हटोगे फिर धूल चढ़ जाएगी। तो आपको क्या करना है, आपको उस एनवायरनमेंट को भी क्लीन करना है। अब मान लीजिए आप धूल को तो रोक नहीं सकते हैं ना, लेकिन आप अपने चेहरे पर कपड़ा तो लपेट सकते हैं ना, या धूल वाले एरिया से आप अलग तो हट सकते हैं ना। तो आपको एनवायरनमेंट को क्लीन करना है। बहुत सारे लोग जब आते हैं मेरे पास तो कई बार उनके घर में क्या होता है, इतना नेगेटिविटी का एनवायरनमेंट होता है कि वैसे तो ट्रीटमेंट कराने के लिए आ गए हैं, लेकिन अपने घर का एनवायरनमेंट चेंज करने के लिए नहीं है। लोग अपनी आदतें चेंज करने के लिए तैयार नहीं है। मतलब एक अकेले बंदे के कंधों पर सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि जो भी कुछ चेंज करना है वो इसी को चेंज करना है, लेकिन एनवायरनमेंट में कोई चेंजेस नहीं करेंगे तो ऐसा नहीं होता। फैमिली एनवायरनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आपका वर्क एनवायरनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आपका सोशल एनवायरनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और आप लोगों ने तो देख ही लिया ना, जब कोविड टाइम आया था तो क्या था कि लोगों का पूरा एनवायरनमेंट ही चेंज हो गया था, आसपास का सब कुछ, चाहे उनके घर का हो या बाहर का हो, तो लोगों को किस किस तरीके की परेशानी आई। तो एनवायरनमेंट का भी अपना एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो अगर आपके एनवायरनमेंट में कुछ लोग नेगेटिव लोग हैं, नेगेटिव न्यूज़ पढ़ने की आपको सुनने की आदत थी या पढ़ने की आदत थी, या फिर आप आसपास गंदगी, उतना क्लीनिंग नहीं थी आपकी, किसी भी तरीके से, मतलब आपके एनवायरनमेंट में कुछ भी ऐसा है जहाँ से आपको लगातार ट्रिगर मिल रहे हैं, तो आपको उस एनवायरनमेंट को भी क्लीन करने की ज़रूरत है। अब क्या होता है कि कुछ लोग पूरी तरह से अपने एनवायरनमेंट को क्लीन नहीं कर सकते हैं, उनके ऊपर तो नेगेटिविटी कहीं ना कहीं से बरसती रहेगी। तो अब एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। मान लीजिए जैसे ऊपर से क्या है कि ना लगातार बारिश हो रही है। अब आप बारिश को तो रोक नहीं सकते, लड़ नहीं सकते हैं ना, क्योंकि आपके कंट्रोल से बाहर है। लेकिन आप अपना बड़ा सा छाता तो लगा सकते हैं ना कि कम से कम जिस एरिया में आप खड़े हो उस एरिया में आपके ऊपर वो बारिश ना गिरे। तो भाई ऐसा ही है, मान लीजिए आपके एनवायरनमेंट की नेगेटिविटी ख़त्म नहीं हो सकती है, तो अपना वो प्रोटेक्टिव शील्ड, अपना वो अम्ब्रेला तैयार कर लीजिए, जिससे क्या होगा कि जब वो ऊपर से ऐसे ऐसे बारिश पड़ रही होगी तो आपका अम्ब्रेला इस तरीके से होगा, तो यहाँ पर आपका प्रोटेक्शन है, तो वो जो बारिश ऊपर पर पड़ रही होगी वो इधर से साइडों से बह कर जाएगी और आप क्या है, आप ना बिल्कुल सूखे हुए रहेंगे, मतलब ड्राई रहेंगे, आपके ऊपर वो सब नहीं आएगा। तो ऐसी नेगेटिविटी की जब बारिश आपके ऊपर हो रही हो तो अब क्या है, ऊपर से बारिश हो रही है, नीचे आप पोछा लगा रहे हैं, मतलब सुखाने की कोशिश कर रहे हैं, कोई फायदा नहीं है। तो इसलिए आप क्या करें, अपना वो पॉजिटिविटी का अम्ब्रेला बना लें जिससे कि आपके ऊपर उस चीज़ का इफेक्ट ना आए। तो एनवायरनमेंट को चेंज करना बहुत ज़रूरी है, यानी कि इमोशनल डिस्कनेक्ट ही हो जाए उन लोगों से जो लोग नेगेटिव हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है वो हमारे फैमिली मेम्बर्स ही होते हैं जो हमें इमोशनल अब्यूज़ करते रहते हैं, उनसे हम दूर तो हो नहीं सकते वैसे तो, लेकिन हम उनसे इमोशनली मेंटली डिस्कनेक्ट हो सकते हैं। तो एनवायरनमेंट को क्लीन करना, अपने आसपास के एनवायरनमेंट को इतना ज़्यादा पॉजिटिव बना लीजिए, इतना ज़्यादा एक्साइटिंग बना लीजिए। आप मोटिवेशनल कोट्स लगा सकते हैं अपने आसपास के एनवायरनमेंट में, कुछ नेचर से जुड़े हुए आप कुछ प्लांट्स लगा सकते हैं। जैसे कि मैं हमेशा अपने क्लाइंट्स को ऐसे बताती हूँ कि अगर आप चाहें तो आप जो है ना अपना एक गमले में ना एक नन्हा सा पौधा लगाइए और देखिए कि हर दिन आप उसके जब केयर कर रहे हैं, आप जो भी पॉजिटिव अपने आप को दे रहे हैं, आप अपनी diet का ख्याल रख रहे हैं, आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, और उस सब पॉजिटिविटी के साथ जब आप उस प्लांट की केयर कर रहे हैं तो वो देखिए कितना अच्छा ग्रो कर रहा है कि ये जो प्लांट है वो आप हैं और आप इसे डेली हवा, धूप, पानी, खाद सब दे रहे हैं, तो देखिए इसकी हेल्थ कितनी अच्छी है और ये कितने अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो इसी तरीके से जब आप अपने आप को रोज़ाना अच्छी diet देंगे, एक्सरसाइज करेंगे, अपने एनवायरनमेंट को क्लीन रखेंगे, तो वहाँ पर आपकी भी ग्रोथ अच्छी होगी। तो आप अपने एनवायरनमेंट को भी ज़रूर क्लीन कीजिए, अपने एनवायरनमेंट में वो सब चीज़ें लगा लीजिए जिससे कि आपको पॉजिटिविटी के क्लू मिलते रहें। क्योंकि हम अपने आसपास जो भी देखते हैं, अगर आपके एनवायरनमेंट में आप ग्रीनरी देखेंगे तो डेफिनेटली आपको वही अच्छी तो फीलिंग आएंगी ना। लेकिन अगर आप आपके एनवायरनमेंट में कूड़े का ढेर देखेंगे तो आपको क्या अच्छी फीलिंग आएगी? बिल्कुल भी नहीं आएंगी। तो आपको अपना एनवायरनमेंट अकॉर्डिंगली चेंज कर लेना है। मान लीजिए आप डिप्रेशन में थे और आप वही मोनोटोनस सा कपड़े यहीं पर फैले हुए पड़े हैं, वहीं पर एक तरफ बुक्स फैली हुई पड़ी है, वहीं पर आपके उल्टे मौजे जूते पड़े हैं, सारा बिखरा बिखरा सा है, तो ऐसे एनवायरनमेंट से ठीक होने वाली पॉजिटिविटी की वाइब्स कहाँ से आएंगी? नहीं आएंगी। आपको वो एनवायरनमेंट क्लीन करना होगा, आपको सब चीज़ें परफेक्ट रखनी होंगी, जिससे कि जो चीज़ें परफेक्ट रखी हुई होंगी तो वहाँ से क्लू मिलेगा, अरे सब कुछ ठीक है। तो एनवायरनमेंट को आपको इस तरीके से चेंज करना, क्लीन करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बट इसमें भी मेहनत लगेगी। अगर आप कर लेंगे तो आप ठीक हो जाएंगे।
इसके अलावा बिलीफ, थॉट पर भी काम करना होता है। साइकोलॉजिस्ट के साथ सेशंस करने के लिए आपको अपने थॉट प्रोसेस पर काम करना होता है, क्योंकि वो आपके थॉट प्रोसेस को, आपके कोर बिलीफ्स को एक्सेस करते हैं। Then access करने के बाद वो फिर आपको हेल्प करते हैं कि किस तरीके से आप अपने विचारों को बदलकर अपने अंदर चल रही फीलिंग्स को बदल सकते हैं, एंड then फिर उन फीलिंग्स से आप अपने बिहेवियर को बदल सकते हैं। तो विचारों पर काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो एक साइकोलॉजिकल रिकवरी प्लान में थॉट प्रोसेस पर काम किया जाता है। अब ये थॉट प्रोसेस पर जब काम किया जाता है और थॉट प्रोसेस को पूरे तरीके से चेंज किया जाता है, तो वहां पर क्या होता है, वो पर्सन अपने आप ही अपने अंदर नए एहसासों को महसूस करने लग जाता है। क्योंकि आपने मेरी बहुत सारी वीडियोस में देखा होगा, हम जैसा सोचते हैं वैसा ही महसूस करने लग जाते हैं और वैसा ही हमारा बिहेवियर हो जाता है। तो अब थॉट प्रोसेस पर काम करना होगा, बहुत सारा रिटन वर्क करना होता है। अब बहुत सारे का मतलब ये नहीं कि आपको बिल्कुल ही फुर्सत नहीं मिलेगी, 24 घंटे करना है। बहुत सारे का मतलब है कि दिन में आपको आधा एक घंटा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको अपने थॉट्स को लिखना पड़ेगा, उनको चैलेंज करना पड़ेगा। बहुत सारे टूल्स आपका थेरेपिस्ट आपको देता है जिनसे आप अपने बिलीफ को चैलेंज करते हैं। एविडेंस बेस्ड चैलेंज करके जब आप अपने बिलीफ को, जो खराब बिलीफ आपके अंदर सेट हो गए हैं, उन्हें रिजेक्ट कर देते हैं, नए बिलीफ को अडॉप्ट कर लेते हैं, रीइंफोर्स करते हैं, तो उससे आपका थॉट प्रोसेस चेंज होता है। थॉट प्रोसेस चेंज होता है, नई फीलिंग्स ट्रिगर होती हैं, तो ब्रेन केमिस्ट्री इसी को तो कहते हैं चेंज होना। तो वो क्या है, केमिकल्स का लेवल अपने आप ही सब कुछ ठीक होने लगता है। क्यों? क्योंकि आपके अंदर जो केमिस्ट्री बिगड़ी है, क्या वो रातों रात ऐसे ही बैठे बैठाए थोड़ा ना बिगड़ गई है। लाइफ में कुछ ऐसे इवेंट्स ही हुए होंगे ना, कुछ ऐसा रिजेक्शन हुआ होगा, कोई इमोशनल अब्यूज हुआ होगा, कोई बड़ा लॉस हुआ होगा, या किसी भी तरीके से कुछ और ऐसा सिग्निफिकेंट मेजर इवेंट हुआ होगा जिसकी वजह से आपके अंदर की ब्रेन केमिस्ट्री बिगड़ी है। क्योंकि मेरे पास इतने केस आते हैं, चाहे वो स्किज़ोफ्रेनिया का केस हो या डिप्रेशन का केस हो या ocd का केस हो या कुछ हो, क्योंकि मेरी आदत पूरा रूट तक पहुंचने की है। सो वो पूरा रूट कॉज जो अंदर क्यों डेवलप हुआ भाई, ये ऐसे थोड़ा ना हो जाता है। हम सभी लोग ऐसे बैठे रहते हैं, बैठे बैठाए थोड़ा ना किसी की ब्रेन केमिस्ट्री चेंज हो गई है। दूसरा, स्ट्रेस लेने के लिए भी हमारे अंदर सिस्टम है। ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत स्ट्रेस आया और एकदम से हमारी ब्रेन केमिस्ट्री बिगड़ जाएगी, नहीं। स्ट्रेस भी बिल्कुल ऐसे ज़रूरी है जैसे सब्जी में नमक, बिना नमक के सब्जी अच्छी नहीं लगती है। इसी तरीके से जो ब्रेन केमिस्ट्री में जो केमिकल्स हैप्पी हार्मोन्स होते हैं, उसमें आपके जो स्ट्रेस हार्मोन्स होते हैं, चाहे वो एड्रेनल हो या कॉर्टिसोल हो, उन सब का भी अपना एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर वो भी नहीं होंगे तो भी आप हेल्दी नहीं रह सकते हैं। तो ऐसा तो नहीं है ना कि थोड़ा बहुत स्ट्रेस भी जो है ना आपकी लाइफ में ऐसे एकदम से केमिस्ट्री चेंज कर देगा। इतने इतने परेशानियों से, झटकों से लोग उभर जाते हैं, लेकिन नहीं होता। क्यों? क्योंकि वो सोचते क्या हैं उन एडवर्स सिचुएशंस में। तो आपका थॉट प्रोसेस, आपके बिलीफ्स पर भी काम किया जाता है। अब इन सब पर भी काम करेंगे तो आप अपने थेरेपिस्ट के साथ काम करेंगे तो वो आपको होमवर्क भी देंगे और आपको होमवर्क करना पड़ेगा। अगर आप वो कर लेंगे तो आपकी ब्रेन केमिस्ट्री ठीक हो जाएगी, और नहीं करेंगे तो फिर आप समझदारी हैं कि क्या हो सकता है। साथ ही साथ एक्सपोजर, जब आप अपने थेरेपिस्ट के साथ एक साइकोलॉजिकल प्लान बनाकर काम करना शुरू करते हैं तो वो आपको कुछ एक्टिविटीज़ देते हैं, आपको कुछ एक्सपोजर करने के लिए देते हैं, आपके एक्शन चेंज करने के लिए बोलते हैं। क्योंकि जब आप अपने एक्शन चेंज करते हैं, जब आप अपने थॉट्स पर काम कर चुके होते हैं, अपनी diet पर काम कर रहे होते हैं, अपने एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, अपने एनवायरनमेंट को ठीक कर रहे होते हैं, तो डेफिनेटली आपको कुछ डिफरेंट एक्टिविटीज़ को एक्सपोज किया जाता है, उसको करने के लिए मोटिवेट किया जाता है। और जब आपका एक्सपोजर डिफरेंट हो जाता है, आपकी एक्टिविटीज़ चेंज हो जाती हैं, तो फिर डेफिनेटली आपका पूरा वर्ल्ड ही चेंज होने लग जाता है। अब इसके लिए भी एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। मान लीजिए कोई चीज़ को एक्सपोज करने के लिए कहा गया है तो वहाँ पर हिम्मत कर कर मेहनत करनी पड़ेगी, एक्शंस लेने पड़ेंगे। तो जब आप हिम्मत कर कर एक्शंस लेंगे तो डेफिनेटली आपकी बॉडी, ब्रेन की केमिस्ट्री फिर से चेंज होगी। और ये सारा चेंज जो है वो पॉजिटिविटी के लिए है, लेकिन इसके लिए भी आपके एफर्ट्स लगेंगे। अब ऐसा नहीं है कि बिना किसी एफर्ट्स के कोई भी एक्सपोजर हो जाएगा आपका, नहीं, क्योंकि आपका थेरेपिस्ट आपको जो आपके फियर्स हैं उनको एक्सपोज करने के लिए बोलेगा। सपोज कोई ocd वाला है तो उसके जो कंपल्शंस हैं उनको स्टॉप कर कर उन ट्रिगर्स को एक्सपोज करने के लिए बोलेगा। कोई इंसान डिप्रेशन में है, वो नहीं जा रहा था कहीं, तो वो सोशल सिचुएशंस को एक्सपोज करने की सलाह देंगे। मतलब ये सब ऐसा नहीं है कि उठाकर एकदम से आपको एक्सपोज करने की सलाह दे देंगे, आपके थॉट प्रोसेस पर काम करेंगे, आपकी diet, एक्सरसाइज, एनवायरनमेंट सब पर काम कर कर तब आपको एक्सपोज करने की सलाह देंगे। बट वो करना पड़ेगा। अगर आप ये करेंगे तो कैसे आपकी केमिस्ट्री चेंज नहीं होगी? अब आप मुझे बताइए कि आप इन सारे एरियाज में काम करते हैं, क्योंकि कोई भी साइकोलॉजिस्ट आपके इन एरियाज में काम करेंगे ना, आपको एक्सरसाइज के लिए, जैसे मुझे बाकियों का नहीं पता लेकिन हम एक्सरसाइज जो है ना के लिए बहुत वो करते हैं कि आपको एक्सरसाइज करनी है करनी है, इतना मोटिवेट करते हैं। हमारे यहाँ से दोनों टाइम मैसेजेस भी जाते हैं लोगों के पास जो हमसे ट्रीटमेंट ले रहे होते हैं कि भाई आपको एक्सरसाइज करना है, उनको रिमाइंडर मैसेजेस जाते हैं, उनका पूरा तरीके से ध्यान रखा जाता है। diet का एनवायरनमेंट चेंज करने से लेकर उनके बिलीफ सिस्टम पर, उनके एक्सपोजर्स पर, सब एरिया में काम किया जाता है। तो भाई उनकी केमिस्ट्री तो फिर से ठीक हो जाती है, क्योंकि ऐसा तो नहीं होता ना कि आप सारे एरियाज पर काम करेंगे और आपकी ब्रेन केमिस्ट्री ठीक नहीं होगी। ये तो सिर्फ एक मास का फैला हुआ झूठा मिथ है जिसमें लोगों ने इतने सारी जो ह्यूज उसका पार्ट है उन लोगों ने तो ट्राई ही नहीं किया है, बस सिर्फ एक बिलीफ बना लिया है। और क्योंकि इंसानी दिमाग जिस चीज़ पर विश्वास कर लेता है, जो बिलीफ बना लेता है, वही उसके लिए सच होता चला जाता है। तो आपने ये वीडियो अभी तक देखा है तो आप सिंसियर हैं और आप अपना ये फिजूल का बिलीफ जो है ना उसे यहीं पर तोड़ दीजिए और इन सारे एरियाज में काम करना शुरू कर दीजिए। और सारे एरियाज में जब आप काम करेंगे तो आपका सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर मैंने लिख ही दिया है, जैसे फिजिकल एक्सरसाइजेस के लिए, diet के लिए, तो आपको क्या करना है, आपको फ्रेश फूड खाना है, ठीक है, एंड आपको जो है स्लो ईटिंग करनी है और विदाउट गैजेट खाना है।
इसी तरीके से आपको एनवायरनमेंट क्या करना है, क्लीन करना है। एंड यहाँ पर एनवायरनमेंट क्लीनिंग चाहे वो लोगों की हो या फिर कुछ और हो। इसी तरीके से अपने बिलीफ पर काम करना है, तो इनको आप जानते ही हैं, एक्सेस करना है और फिर चेंज करना है। एंड एक्सपोज के लिए आपको डेयरिंग एटीट्यूड अपनाना है। तो जब आप ये सारा चीज़ कर लेंगे इस तरीके से, क्योंकि मैंने पूरा आपको समझा दिया है, लेकिन ये मैंने लास्ट में लिख दिया है ताकि आपको छोटे छोटे क्लूज से याद आ जाए कि मैंने क्या बोला था आपको करने के लिए। जब आप ये सब कुछ करेंगे तो आप 100% ठीक हो जाएंगे, क्योंकि ये जो रिकवरी प्लान है ये 100% काम करता है। आप कर कर तो देखिए, कहते ना खुद करो और फिर ही विश्वास करो। आप कर कर तो देखो आपको कितना फायदा होगा। तो I hope कि ये वीडियो आपके ज़रूर काम आएगा, क्योंकि आपको अच्छा लग गया होगा ये वीडियो। इसमें मैंने पूरा बता दिया है आपको कि आप साइकोलॉजिकल रिकवरी प्लान अपना कैसे तय करें, आपको किस किस एरिया में काम करना है, और फिर आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो अपना ये बिलीफ कि अगर किसी को भी कोई भी साइकोलॉजिकल इशू हो गया है, चाहे वो एंग्जाइटी हो, डिप्रेशन हो, ocd हो या किसी भी और तरीके की कोई इशू हो, वो ठीक नहीं हो सकता, वो सब बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। आप इस तरह से काम करना शुरू कीजिए। मिलती हूँ आपसे किसी और वीडियो में। आप अपना ख्याल रखिएगा।